Bishunpur प्रखंड में मानव तस्करी का मामला इन दिनों खूब सुनने को आ रहा है। बड़े पैमाने पर Bishunpur प्रखंड के सुदूरवर्ती इलाके से कम उम्र के बच्चों को दिल्ली ले जाकर प्लेसमेंट एजेंसी को बेचने का काम धड़ल्ले से किया जा रहा है, जिस पर प्रशासन नकेल कसने में नाकाम हो रही है। Bishunpur आदिवासी बहुल क्षेत्र में दलाल छोटी बच्चियों को लोभ लालच देकर दिल्ली ले जाकर प्लेसमेंट एजेंसी को बेच देते हैं, जिनमें कई ऐसे नाबालिग बच्ची है जो वापस घर भी नहीं लौट पाती है। ताजा मामला Bishunpur प्रखंड के सालम नावाटोली गांव की राजंती कुमारी पंद्रह वर्ष से नाबालिग बच्ची को कुछ वर्ष पहले अपनी एक सहेली के साथ दिल्ली गई हुई थी, जहां पर एक कोठी में रहकर घरेलू काम करती थी। अचानक उसके भाई सुभाष मुंडा को एक सप्ताह पहले फोन आता है कि उसकी बहन दिल्ली पुलिस के पास है। मुखिया के माध्यम से उस बच्चे को लाने के लिए उसका भाई दिल्ली जाता है। इस संबंध में नाबालिग के भाई संदीप मुंडा ने बताया कि एक सप्ताह पहले उसे फोन कर बताया जाता है कि उसकी बहन दिल्ली पुलिस के कस्टडी में है, जिसके बाद मैं दिल्ली पहुंचा, जहां पर मेरी बहन ने मुझे देखते ही डरने लगी।
जैसे जाए रहे तो मतलब एक महीना रहे, डेढ़ महीना से तनिक बात होलक तो इन्हें हो गया डेढ़ महीना से पार तीन महीना चाहे अढ़ाई महीना, उसके बाद में इन्हें बातें नहीं करत रहे।
हम्म। अच्छा, ओकर बाद का?
मतलब काम हो गल रहे दुए महीना, लेकिन उतना कही दिलो आगे।
हम्म।
तो मैं पुलिस का सूचना मिलक तो मैं आने जाए रहा तो ले के आलो, फिर से गुमला में आके डेट हो गया।
गुमला में एकर से पहले तो बहन से बात हुई रहे हुआ जहाँ काम करत रहे तो का कहले हुआ ने?
हाँ, तो मन कहलन कि वो जगह बढ़िया है कही के कहलन, तो मतलब कि वो जगह दरवाज़ा बंद करके भाग दे रहे कहत रहे।
तो, तो उनके पुलिस के सूचना दिलक ओकर बाद तो लाने जा रहे।
पुलिस के सूचना मिलक तब मैं आने जा रहा हूँ कि पहले ही मन बताते नहीं रहन कि ऐसा तबीयत खराब है हुआ रहे से मने, तो मन नहीं बताते रहन कि ऐसा तबीयत खराब है से मन के।
अच्छा, तो गेले तब पता चलक तो,
तब हाँ, तो बाद में पुलिस के धैर्य लग मोर बहन के, तो उसके बाद में पता चलक, पता लग तब।
का नाम रहता बहन के?
रजंती
रजंती
तोर का नाम? मोर तो सुभाष।
बस मुंडा।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।